नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज स्कूल खोलने पर निर्णय ले सकती है हेमंत सरकार। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार आज शुक्रवार को राज्य में स्कूल खोले जाने पर निर्णय ले सकती है। इसके अलावा पारा शिक्षकों के स्थायीकरण और वेतनमान पर भी फैसले लिए जा सकते हैं। बता दें, 30 जुलाई को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की बैठक बुलाई गई है। इसमें मुख्यमंत्री भी उपस्थित रहेंगे। वे शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों से इस संबंध में बात करेंगे। कोरोना वायरस संक्रमण के कारण राज्य में बड़ी संख्या में बच्चे ऑनलाइन शिक्षा से वंचित रह जा रहे हैं। इसे देखते हुए सरकार स्कूल खोलने पर विचार कर रही है। पारा शिक्षकों पर हो सकता है बड़ा निर्णय। पारा शिक्षकों के स्थायीकरण और वेतन पर निर्णय लिया जा सकता है। बता दें, पारा शिक्षकों के कल्याण कोष पर भी बात होगी। राज्य में पैंसठ हजार शिक्षक कार्यरत हैं। वे लगातार अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। बताया गया है कि उनके स्थायीकरण और वेतन को लेकर प्रस्ताव तैयार है। अब सीएम को इस पर अंतिम निर्णय लेना है। शिक्षक नियुक्ति की संशोधित नियमावली पर भी बैठक में चर्चा होगी। मुख्यमंत्री नियमावली को अंतिम रूप देने के लिए समय सीमा निर्धारित कर सकते हैं। नियमावली तैयार होने से शिक्षक पात्रता परीक्षा के आयोजन से लेकर नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी आ सकती है। जैक दसवीं रिजल्ट जारी, छात्राओं ने मारी बाजी, पंचानवे पॉइंट नौ तीन प्रतिशत परिणाम। झारखंड बोर्ड दसवीं का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। दोपहर तीन बजे झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने रिजल्ट जारी किया। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से गुरुवार को मैट्रिक का परिणाम जारी किया गया। बता दें, विद्यार्थी jac dot N I C dot in पर रिजल्ट देख सकते हैं। इस बार रिकॉर्ड पंचानवे पॉइंट नौ तीन प्रतिशत विद्यार्थी सफल रहे हैं। लड़कों के मुकाबले लड़कियां ने बाजी मारी है। जैक बोर्ड बारहवीं रिजल्ट आज जारी होगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की ओर से बारहवीं का परिणाम आज जारी कर दिया जाएगा। बता दें, काउंसिल की ओर से बताया गया कि 30 जुलाई को परिणाम जारी करने के लिए पूरी तैयारी की गई है। मैट्रिक के परिणाम जारी होने के बाद बारहवीं के छात्र अपने परिणाम का इंतजार कर रहे हैं। बता दें कि इस बार कोरोना वायरस संक्रमण के कारण परीक्षा नहीं ली गई है। ग्यारहवीं के परीक्षा परिणाम के मूल्यांकन के आधार पर रिजल्ट जारी किया जा रहा है। घर बैठे मिलेगा देवघर का पेड़ा, पोस्टमैन घर घर पहुंचाएंगे प्रसाद। कोरोना संक्रमण के कारण इस वर्ष भी देवघर में सावन का मेला नहीं लग रहा है। बता दें, देवघर में बाबा के प्रसाद के रूप में बिकने वाले पेड़ा का स्वाद लोगों को बहुत याद आ रहा है। ऐसे में आप भी अपने पास के प्रधान डाकघर पहुंचकर बाबा का प्रसाद ऑर्डर कर सकते हैं। घर घर चिट्ठी पहुंचाने वाले पोस्टमैन अब लोगों तक बाबा का प्रसाद भी पहुंचाएंगे। ये व्यवस्था डाक विभाग ने की है। इस नया प्रयोग में देवघर के डाक विभाग की मुख्य भूमिका है। इससे पेड़ा बेचने वाले व्यवसायियों को भी थोड़ी राहत मिलेगी।
सात दिनों में हो जाएगा सरकार गिराने की साजिश का खुलासा, वित्त मंत्री। झारखंड सरकार के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि सरकार गिराने की साजिश के मामले में जो बातें सामने आई है उसमें इत्तेफाकन भाजपा ने बवंडर खड़ा करने का काम किया है। हमने विधायकों को निर्दोष बताने को लेकर किसी भी तथ्यों की अनदेखी नहीं की है। हमने सब की बातों को सुना है। प्रारंभिक जांच में हमने यह पाया है कि कांग्रेस के विधायक निर्दोष हैं। जांच के बाद एक सप्ताह के अंदर सारी सच्चाई सामने आ जाएगी। झारखंड अभिभावक संघ ने किया हवन। झारखंड अभिभावक संघ ने निजी स्कूलों में फीस वृद्धि के खिलाफ चला रहे अपने अभियान के तहत गुरुवार को हेमंत सोरेन सरकार को सद्बुद्धि दे भगवान कार्यक्रम किया। संघ के सदस्यों ने पहाड़ी मंदिर के समक्ष हवन कर भगवान महादेव से राज्य सरकार को सद्बुद्धि देने की प्रार्थना की। हाथों में बैनर पोस्टर लेकर सदस्यों ने सरकार से अभिभावकों को स्कूल से रहम दिलाने की मांग की। झारखंड रत्न नहन नहीं रहे, रामायण को नागपुरी में करने वाले थे पहले लेखक। नागपुरी भाषा के विद्वान झारखंड रत्न व कोयला रत्न से सम्मानित साहनी उपेंद्र पाल सिंह नहन अब हमारे बीच नहीं रहे। पंचानवे वर्ष की उम्र में उन्होंने गुरुवार की शाम छः बजे अंतिम सांसें ली। बता दें, गुमला शहर के गोकुल नगर स्थित आवास में उनका निधन हुआ। नहन के निधन से झारखंड में शोक की लहर है। नागपुरी भाषा को प्रचलित करने व पुस्तक लेखन की शुरुआत करने वाले लेखकों में से एक थे। हिंदी में लिखी गई रामायण पुस्तक को नागपुरी भाषा में रूपांतरित करने वाले पहले लेखक बने। झारखंड दल बदल मामले में स्पीकर करेंगे वर्चुअल सुनवाई। झारखंड में दसवीं अनुसूची के तहत दल बदल के मामले में अब वर्चुअल सुनवाई होगी। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो भाजपा में शामिल होने वाले बाबूलाल मरांडी और कांग्रेस में शामिल होने वाले प्रदीप यादव व बंधु तिर्की के दल बदल मामले की सुनवाई कर रहे हैं। बता दें, कोरोना संक्रमण को देखते हुए मामले में सुनवाई स्थगित कर दी गई थी। इधर स्पीकर श्री महतो मामले में हो रही देरी को देखते हुए ऑनलाइन सुनवाई करने का फैसला लिया है। झारखंड में छप्पन नए केस मिले हैं, जो रांची से ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम से दो, बोकारो से नौ, धनबाद से तीन, रामगढ़ से एक, कोडरमा से चार, देवघर से दो, लातेहार से दो, गढ़वा से उन्नीस, लोहरदगा से एक, साहिबगंज से दो मिले हैं। झारखंड में चौंतीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ उनसठ है। भारत में चौवालीस हज़ार छः सौ सड़सठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ पंद्रह है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची छियालीस, पूर्वी सिंहभूम बारह, हजारीबाग नौ, बोकारो छब्बीस, धनबाद उन्नीस, रामगढ़ नौ, पश्चिमी सिंहभूम तीन, कोडरमा उनतीस, पलामू चार, देवघर दस, गुमला चार, गिरिडीह दो, लातेहार ग्यारह, खूंटी तीन, सरायकेला खरसावां आठ, सिमडेगा बीस, गढ़वा बीस, लोहरदगा तीन, चतरा एक, गोड्डा पाँच, जामताड़ा सात, साहेबगंज छः, दुमका दो, पाकुड़ में जीरो मरीज एक्टिव हैं।
स्कूल खुलने पर भी ऑनलाइन एजुकेशन जारी रहेगा, केंद्रीय शिक्षा मंत्री। कोरोना महामारी के कारण स्कूलों के बंद रहने पर ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम एक विकल्प के तौर पर सामने आया है और अब स्थिति सामान्य होने तथा स्कूलों के खुल जाने के बाद भी सीबीएसई यानी central board of secondary education ने इसे ऑफलाइन एजुकेशन मोड के पूरक के तौर पर जारी रखने का फैसला लिया है। बता दें, गुरुवार को राज्यसभा सदस्य महेश पोद्दार के प्रश्न के जवाब में इस बाबत शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने लिखित जानकारी दी है। हेमंत सोरेन की छाते के साथ तस्वीर वायरल। मानसून मौसम में रांची से लेकर दिल्ली तक की राजनीति छाते के इर्द गिर्द आ गई है। बता दें, पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, फिर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बाद झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की छाते वाली तस्वीर इंटरनेट मीडिया पर वायरल हो रही है। इससे पहले अमेरिकी विदेश मंत्री की छाते के साथ तस्वीर सामने आई थी। बता दें, झारखंड के अलग अलग साइट पर नेताओं की अलग अलग तस्वीरें देखकर लोग अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने रिम्स में व्यवस्था बेहतर करने का दिया निर्देश। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने गुरुवार को रिम्स का औचक निरीक्षण कर रिम्स के अधिकारियों से स्वास्थ्य व्यवस्था की जानकारी ली। मंत्री बन्ना गुप्ता करीब 10 बजे सुबह रिम्स पहुंचे और सीधे निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद के साथ बैठक की। इस दौरान उनके साथ रिम्स सुपरिटेंडेंट डॉक्टर विवेक कश्यप समेत विभिन्न विभागों के एचओडी मौजूद थे। धनबाद जज हत्या मामला। धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद की बुधवार की सुबह हुई हत्या के मामले में डीजीपी नीरज सिन्हा ने पुलिस मुख्यालय स्तर पर जांच के लिए एक एसआईटी का गठन किया है। एडीजी अभियान संजय आनंद लाटकर के नेतृत्व में गठित एसआईटी इस पूरे मामले से संबंधित प्रत्येक बिंदुओं की छानबीन करेगी। एसआईटी में बोकारो के डीआईजी मयूर पटेल कन्हैयालाल और धनबाद के एसएसपी संजीव कुमार भी शामिल किए गए हैं। रेमडेसिविर कालाबाजारी। झारखंड हाई कोर्ट में रेमडेसिविर कालाबाजारी मामले में सुनवाई हुई। अदालत ने एसआईटी की जांच रिपोर्ट से असंतुष्टि जताई। अदालत ने कहा कि वो रिपोर्ट को समीक्षा करेंगे, उसके बाद मामले में सुनवाई होगी। अदालत ने मौखिक रूप से कहा कि जब एसपी ने खुद कालाबाजारी वाले से दवा खरीदी तो क्या वो उसको संरक्षण नहीं दे रहे थे, लेकिन उन्हें उसमें गवाह बना दिया। क्यों न माना जाए कि वे इसमें शामिल थे, क्योंकि उन्होंने इसकी जानकारी वरीय अधिकारियों को नहीं दी। रूपा तिर्की मामला। साहेबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की मृत्यु प्रकरण की सीबीआई जांच की मांग को लेकर दाखिल रिट याचिका पर झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने मौखिक टिप्पणी करते हुए कहा कि यह गंभीर मामला है, यह एक पुलिस पदाधिकारी की मृत्यु से जुड़ा हुआ मामला है। न्यायालय ने डीजीपी एवं साहेबगंज एसपी को केस से जुड़े हुए सभी ओरिजिनल दस्तावेज सील बंद लिफाफे में न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करने का निर्देश दिया है। धन्यवाद।